हाँ तो बच्चों हम हाजिर हुए हैं एक नए क्वेश्चन के साथ, और क्वेश्चन ये है कि एक लंबवृत्तीय शंकु की ऊंचाई को आधार के समांतर दो समतलों द्वारा तीन भागों में बांटा गया है। ठीक है, एक कोई शंकु था ऐसे, ये ऐसे क्या किया गया, इसको जो है दो समतलों द्वारा, कैसे समतल, समांतर समतल। ठीक है, मतलब कि यहाँ से जितनी दूरी पे ये हुआ उतनी दूरी पे यहाँ पे ये इसको क्या किया गया, यहाँ पे ये बांट दिया गया। ठीक, तो कह रहा है कि दर्शाइए कि ऊपरी सिरे से आरंभ करके तीनों भागों के आयतनों का जो अनुपात होगा वो 1:7, मतलब कि ये भाग नंबर 1, भाग 2 और भाग 3, इसका जो अनुपात होगा वो 1:7:19 होगा। ठीक है, सबसे पहले यहाँ पे हम क्या कर लेते हैं, इसका nomination A B C D E F G। ठीक, ये 3 नंबर है, इसको हम दिखा देते हैं R3 से, ये R2 और ये R1, radius इसकी। ठीक है, अब देखो इसने एक चीज़ लिखा यहाँ पे समांतर। समांतर कहने का मतलब कि यहाँ से यहाँ तक की जो ऊंचाई है वो भी h है, ऊपर से नीचे ये भी h है और ये भी h है। ठीक, तो इसको थोड़ा सा हम अलग बना लेते हैं, नीचे यहाँ पे ऐसे समझ लेते हैं। ठीक, यहाँ पे ये थीटा हो गया, ये थीटा हुआ, ये थीटा हो गया। ठीक है, अब ये यहाँ से लेके यहाँ तक कितना है भाई, ये h है, ये भी h है और ये भी h है। ठीक है, अगर हम ये एक त्रिभुज नंबर 1, त्रिभुज नंबर 2, त्रिभुज नंबर 3, ठीक, अगर हम सबसे पहले बड़े वाले त्रिभुज मतलब 1 2 3 को अगर ज्वाइंट कर दें तो इसमें हम लिखना चाहें tan theta बराबर ये कितना था, ये R3, ये R2, ये R1, तो tan theta बराबर ये बड़े वाले त्रिभुज में तो क्या होता है, लंब बटे आधार होता है। तो यहाँ पे लंब कितना हो जाएगा, h plus h plus h बटे में R3, या फिर इसको हम लिख सकते हैं 3h बटे में R3। ठीक है, अब हम क्या लिखते हैं, त्रिभुज, ये बीच वाला त्रिभुज, तो इसमें tan theta बराबर क्या हो जाएगा, h plus h बटे में R2, या फिर इसको लिख सकते हैं कि 2h बराबर R2 हो गया। ठीक है, फिर क्या हो जाएगा, अगर सबसे ऊपर वाला त्रिभुज लें तो tan theta बराबर क्या हो जाएगा, यहाँ पे h बटे R1, ऐसा हो जाएगा ना। अगर इन सबको देखो, अब क्या होता है, हमने पढ़ा है कि बराबर का बराबर बराबर होता है, तो यहाँ पे हम लिख सकते हैं कि 3h by R3 बराबर में h बटे R1 बराबर में 2h बटे में R2। ठीक, अगर हम एक बार इन दोनों को साथ में ले लें तो क्या हो जाएगा, 3h बटे में R3 बराबर h बटे में R1। ठीक है, h से h कटा, then हम कह सकते हैं कि R3 बराबर हो जाएगा 3R1। इसी प्रकार R2 बराबर क्या आ जाएगा, 2R1। ये हमको यहाँ पे मिल गया। ठीक, अब हमसे कह रहा है कि ऊपर से हमें दिखाना है कि जो तीनों भागों के आयतन हैं उनका जो अनुपात होगा 1:7:19 होगा। ठीक है, तो सबसे पहले हम क्या निकालते हैं, V1। अब V1 क्या है, V1 तो हमारा कोन है, कोन बोले तो शंकु, तो शंकु का आयतन V1 बराबर शंकु का आयतन, तो शंकु का आयतन होता है 1/3 पाई r² into h। अब यहाँ पे 1/3 हो गया, पाई r की जगह पे कितना है अभी, यहाँ पे r1 है, तो हो जाएगा r1 का स्क्वायर इंटू में h, ये v1 हो गया, समीकरण एक हो गया। अब देखो जो v2 है, v2 में क्या हो जाएगा, v2 क्या है, छिन्नक, छिन्नक का आयतन। अब जो छिन्नक होता है उसमें क्या, एक त्रिज्या r1 है ऊपर वाली और दूसरी त्रिज्या क्या है, r2 है। तो जो शंकु का छिन्नक होता है उसका जो आयतन होता है 1/3 पाई h, यहाँ पे होता है r1 का स्क्वायर प्लस r2 का स्क्वायर प्लस r1 into r2, ऐसा होता है। ठीक है, ये हो गया 1/3 पाई h। देखो r1 तो भाई r1 ही रहेगा, लेकिन यहाँ से r2 का मान कितना है, 2r1 का स्क्वायर प्लस में r1, और यहाँ पे हम रख देंगे 2r1। इसको हमने थोड़ा सा सॉल्व किया तो 1/3 पाई h आ गया। यहाँ पे हो जाएगा r1 का स्क्वायर प्लस 2 दूनी 4 r1 का स्क्वायर प्लस में हो जाएगा 2 और r1 का स्क्वायर। इसको जब हम जोड़ लेंगे तो आ जाएगा 2 4 2 6 1 7, मतलब कि 7 गुणे 1/3 पाई r1 का स्क्वायर इंटू h। ठीक है, ये हो गया v2, समीकरण 2 आ गया। ठीक है, अब तीसरे के लिए हम क्या निकालेंगे, जब v3 निकालेंगे तो v3 क्या है भाई, v3 भी हमारा क्या है, छिन्नक r2 और r3 व्यास वाले छिन्नक का आयतन। ठीक है, तो यहाँ पे भी वही लगाएंगे 1/3 पाई h। अब देखो यहाँ पे सबसे पहले क्या हो जाएगा, r2 का स्क्वायर प्लस r3 का स्क्वायर प्लस r2 into r3, इसमें रख देते हैं 1/3 पाई h। अब देखो r2 का मान कितना है भाई, r2 का मान आया है 2r1, 2R1 का स्क्वायर प्लस यहाँ पे R3 का मान 3R1 का स्क्वायर प्लस यहाँ पे क्या हो जाएगा 2R1 into 3R1, इसको हमने रख दिया यहाँ पे। ये 1/3 पाई h, यहाँ पे हो जाएगा 2 दूनी 4 R1 का स्क्वायर प्लस 3 त्रिका 9 R1 का स्क्वायर प्लस 3 दूनी 6 R1 का स्क्वायर, ठीक है। यहाँ पे हो जाएगा 9 6 15, 15 4 19, मतलब कि 19 गुणे 1/3 पाई R1 का स्क्वायर इंटू h। ये हो गया समीकरण 3, ठीक है। यहाँ पे ये समीकरण 3 हो गया ना, ठीक। अब देखो यहाँ पे अगर हम लिखें बाई 1 1 2 एंड 3, ठीक है, इसको इतना इरेज कर दे रहे हैं यहाँ पे। तो V1 अनुपात V2 अनुपात V3, V1 का मान है 1/3 पाई R1 का स्क्वायर इंटू h, यहाँ पे हो जाएगा 9 गुणे 1/3 पाई R1 का स्क्वायर इंटू h, फिर अनुपात यहाँ पे कितना है भाई 19 आ गया, कितना 19। तो ये हो जाएगा हमारा, ये 7 है यहाँ पे, V2 का मान 7 है यहाँ पे 7, ये 19 है, ये हो जाएगा 1/3 पाई R1 का स्क्वायर इंटू h। देखो ये यहाँ पे इसमें ये इतना ये इतना कॉमन है, इसको हम काट देंगे तो आ जाएगा V1 का अनुपात V2 का अनुपात V3 1:7:19। और हमको यही क्या करना था, प्रूव करना था, यही हमें प्रूव करना था। हमको यहाँ पे देखो दो तरीके से हम कर सकते हैं, दो तरीके से कर सकते हैं। हम पहले इनको जोड़ते हुए अगर यहाँ पे हमने छिन्नक से कर दिया अलग अलग करके, अगर इनको हम करना चाहें तो एक बार हम पूरा निकाल लें, फिर इसका निकाल लें, फिर इसका निकाल लें, बाद में सबको घटा घटा के करेंगे तो वो क्या होता है, डबल कैलकुलेशन हो जाती है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम एक एक पार्ट का अलग अलग निकाल के बाद में उनका हम संबंध दिखा देंगे कि जो V1 का अनुपात V2 के साथ और V2 का अनुपात V3 के साथ जो आ रहा है वो 1:7:19 आ रहा है। I hope ये वीडियो आपके समझ में आया होगा। अगर समझ में आया तो आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, ताकि मैं आपके लिए फिर जो और कॉम्प्लिकेटेड जो क्वेश्चंस हैं इसके mensuration के, यानी कि कोन और फ्रस्टम के, इसको हम जो है आपको यहाँ पे अवेलेबल करवा देंगे ईजी वे में। तब तक के लिए धन्यवाद।